जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपको अपना ही YouTube channel make dream career में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग quantum mechanics का एक और छोटा सा टॉपिक डिस्कशन करने वाले हैं जिसका नाम है probability current density. दोस्तों ये होता क्या है इसके बारे में हम लोग डिटेल में एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं, इसका फार्मूला भी हम लोग देखने वाले हैं। चलिए तो वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। बोलता है कि we know that, हम लोग जानते हैं कि motion of material particle, material particle का जो मोशन होता है associated with the motion of wave function, वो एसोसिएट करता है वेव फंक्शन के मोशन के साथ, ठीक है। उसके बाद बोलता है कि if the probability of finding a particle in some bounded region of a space decrease with time, अगर बोलता है कि अगर पार्टिकल के पाए जाने की संभावना जो प्रोबेबिलिटी है वो किसी बाउंडेड रीजन में अगर डिक्रीज करता है तब क्या होगा कि probability of finding outside this region, outside of this region must increase some amount, ठीक है। बोलता है इसका मतलब क्या है कि अगर किसी बाउंडेड रीजन के अंदर, किसी बाउंडेड रीजन के अंदर अगर पार्टिकल की पाए जाने की संभावना अगर डिक्रीज करता है, अगर यहाँ पर कम हो गया, डिक्रीज हो गया, तो इसका जो बाहर में जो रीजन है उधर उस पार्टिकल की पाए जाने की संभावना थोड़ा सा कुछ अमाउंट में वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा। अगर बाउंडेड रीजन में घटेगा तो आउटसाइड क्या होगा, इंक्रीज करेगा, बस यही लिखा हुआ था, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद कह रहा है कि the time dependent Schrodinger equation, time dependent Schrodinger equation आपको पता होगा, ये उसका फार्मूला होता है। इसके आगे की कहानी हम लोग देखते हैं। अब क्या करेगा कि जो ये है आपका टाइम डिपेंडेंट श्रोडिंगर इक्वेशन है, उसको हम लोग साई स्टार से प्री मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, ठीक है। फिर प्री मल्टीप्लाई हम लोग कर देंगे क्या, साई स्टार से, उसका कॉन्जुगेट से, ठीक है। तो यहाँ भी हम लोग डाल दिए, यहाँ भी डाल दिए, और यहाँ तीनों टर्म में हम लोगों ने क्या किया, साई स्टार को हम लोगों ने डाल दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेंगे, ठीक है। इसका इक्वेशन फोर टू का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जहाँ जहाँ आई है उसका साइन चेंज कर देते हैं, माइनस आई कर देते हैं, और जहाँ माइनस आई है वहाँ पर हम लोग प्लस आई कर देते हैं, ठीक है। तो माइनस आई को प्लस आई कर देंगे और प्लस आई को माइनस आई कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट। तो देखिए यहाँ पर इक्वेशन टू में देखिए, इक्वेशन टू का किधर है, इक्वेशन टू में फर्स्ट में देखिए, फर्स्ट में यहाँ पर क्या है, प्लस आई है तो माइनस आई हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पर नहीं है आई तो वहाँ पर तो है बस एक ही था, तो प्लस आई था तो हम लोगों ने माइनस आई कर दिया, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या कर देंगे, प्री मल्टीप्लिकेशन कर देंगे हम लोग साई से, ठीक है। प्री बोलिए या कुछ नहीं भी बोलिए कोई दिक्कत नहीं है, बस मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग बोथ साइड, ठीक है। तो यहाँ की है तो यहाँ साई आ गया, यहाँ भी साई आ गया और यहाँ भी साई आ गया। इसको इक्वेशन चार हम लोग मान लेंगे। अब इक्वेशन दो में चार को हम लोग घटा देंगे। देखिए इक्वेशन दो है हमारा ऊपर में यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, इक्वेशन टू, देखिए इक्वेशन टू है हमारा ये, इसमें से फर्स्ट टर्म इसका और फर्स्ट टर्म इसका दोनों को घटाएंगे इस तरह से माइनस बीच में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए ये टर्म में हम लोग क्या करेंगे, इस टर्म को घटाएंगे, तो देखिए उस टर्म में हम लोगों ने इस टर्म को, सेकेंड वाला इस टर्म को हम लोगों ने घटाया है, ठीक है, कोई दिक्कत, नो दिक्कत। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखिए फिर उसके बाद देखिए ये टर्म और ये टर्म जब हम लोग घटाएंगे तो देखिए दोनों सेम है, और इधर से घटाएंगे तो ये माइनस में जाएगा तो ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वो यहाँ पर हट गया, ठीक है। उसके बाद देखिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्लस हो जाए, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो माइनस रह जाएगा, यहाँ भी माइनस माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, कोई दिक्कत, नो दिक्कत। अब देखिए अब यहाँ पर क्या होगा, ये यहाँ से हम लोग लेंगे कॉमन, आई एच कट हम लोग कॉमन लेंगे तो अंदर में कुछ इस तरह से बचेगा, और यहाँ से हम लोग माइनस एच कट का स्क्वायर अपॉन टू एम हम लोग बाहर ले लेंगे, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये टर्म बच जाएगा साई स्टार डेल स्क्वायर और उसके बाद साई, उसके बाद देखिए फिर यहाँ पर माइनस हम लोगों ने बाहर लिया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और ये अंदर में बचेगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे देखिए कॉमन लेने के बाद हम लोगों को कुछ इस तरह से मिलेगा। अब इधर माइनस में है तो इधर इसको हम लोग इस पूरे डाटा को एल एच एस में ले आएंगे, प्लस में आ जाएगा, ठीक है। देखिए बोलता है कि वी नो दैट, हम लोग जानते हैं कि continuity in hydrodynamics associated with conservation of fluid of density rho and current density J is given by, बोलता है कि कंटिन्यूटी जो है वो इस तरह से दिया जा सकता है, ठीक है। हाइड्रोडायनेमिक में हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पर रो जो है वो हमारा डेंसिटी है और जे जो है हमारा वो क्या है, वो है हमारा कंजर्वेशन, ठीक है, एंड करंट डेंसिटी है, ठीक है, सॉरी ये जे जो है हमारा क्या है, करंट डेंसिटी है। अब देखिए यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इक्वेशन पाँच और छः को हम लोग कंपेयर करेंगे, तो देखिए डेल अपॉन डेल टी जो है उसके साथ यहाँ पर रो है और यहाँ पर ये है, तो रो इक्वल टू हम लोगों को मिल जाएगा क्या, ये साई स्टार साई जो हम लोगों का position probability density दिखाएगा। उसके बाद देखिए डेल के साथ, डेल ऑपरेटर के साथ जो मल्टीप्लाई है वो जे है करंट डेंसिटी, तो यहाँ पर जो जे है वो पूरा हम लोग वहाँ ऊपर से लिख देंगे। यहाँ पर जो भी मल्टीप्लाई है डेल के साथ वो पूरा हमारा जे करंट डेंसिटी का वैल्यू देगा। तो यही होता है क्या, known as probability current density. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, probability current density कहते हैं।